आपका बहुत बहुत स्वागत हैं मित्रो इस दुनिया में अगर कोई भी चीज सबसे ज़्यादा तेज, सबसे ज़्यादा गतिसील अगर है तो वह है आदमी का इंसान का मन आप सोच भी नहीं सकते जितना सूरे की रोषनी, सूरे की प्रकास की गतिने उससे भी कई तेज, कहीं ज़्यादा गतिसील मन की गति होती है अगर आप कहीं पर भी बैठे हो और अगर आपको कहा जाए कि आपको मुंबई के बारे में सोचना है तो आप एक सिकन में एक पल में वहाँ पहुँच जाएंगे, उसके बारे में कलपना करने लग जाएंगे उसके जो भी चीजों को आप जानते हैं उसके बारे में आपके मन में तुरंधी अंकित हो जाएगा है होटल, गार्डन, कुछ भी हो कहने का अर्थ यहाँ है कि आदमी जिस सरीर से कार करता है उससे कहीं लाख गुना, कई लाख गुना सक्ति साली मन की सक्ति होती है तो आपको इसी सक्ति के प्रयोक से एक मंत्र का सिध्धी करके अचुक वशी करन कर सकते हैं किसी भी व्यक्ति का, बशर्ते इस विधी को संपूर समर्पन से करना है और दूसरी चीज यह है, कि यहाँ बहुत ही खतरनाक है अर्थाद जिसके उपर भी करेंगे, उसका पक्का वशीकरन होना निसीत है उसे आप काट नहीं सकते तो सुझ समझ कर ही कीजिए करना क्या है? इसमें कुछ नियमों का पालन करना है आपको सबसे पहले उस व्यक्ति का मन में कलपना कीजिए चित्रण कीजिए और उसका ध्यान करते हुए इस मंतर का जाब करना है फिर देखिए आपकी जो उर्जा है आपकी जो सक्ति है वह मंतर की सक्ति से कनेक्ट होके किस तरह से इस कारे को सिद्ध करता है इसलिए इस व्यक्ति को आप तोड़ नहीं सकते तो सुझ समझ कर ही करें मंतर इस प्रकार है उसका जाब करना है कोई दिसा का बंधन नहीं है कोई माला का बंधन नहीं है मंत्र का उच्चारण सहीं से करे और उसके बाद आप जो भी कारे करेंगे उस कारे को कर सकते हैं इस विद्धी से संबन्दित अगर कोई समस्चा हो तो नंबर पर वार्षा पर आप मैसेज कर सकते हैं